नमस्कार, मैं हूँ Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं दूँगा आपके कुछ सवालों के जवाब। तो शुरू करते हैं ये सवाल जवाब का सिलसिला और लेते हैं एक एक करके कुछ सवाल। पहला सवाल मैं ले रहा हूँ, ये पूछा है संजय सोनी ने। संजय जी, आपने बताया कि आपकी उम्र है थर्टी सेवन ईयर्स और दो साल से आप एसआईपी कर रहे हैं और अगले पंद्रह साल तक आप एसआईपी को कंटिन्यू करेंगे। आपके पास है पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड, वहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड की एसआईपी है। एक्सिस स्मॉल कैप फंड में fifteen thousand, quant small cap में टेन थाउजेंड, यानी कि मिलाकर हुई twenty five thousand. Mirae asset large and mid cap fund में fifteen thousand, quant active fund जो कि एक मल्टी कैप फंड है वहाँ पर टेन थाउजेंड और ICICI prudential value discovery fund जो कि एक वैल्यू ओरिएंटेड फंड है उसमें टेन थाउजेंड की एसआईपी है। आपने बताया कि आपने पहले कम अमाउंट से शुरू किया था और अब बढ़ते बढ़ते ये अमाउंट हो गया है one lakh twenty thousand per month. तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि समय के साथ आपने अपने investment अमाउंट को बढ़ाया है। और आपने पूछा है कि क्या यहाँ पर कुछ ओवरलैपिंग है। मैं एक बात बता दूं, यदि हम पोर्टफोलियोज़ की बात करें तो किसी भी लार्ज कैप फंड में आ, क्योंकि जो टॉप हंड्रेड स्टॉक्स हैं अपने मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से, उन्हीं में से यहाँ पर स्टॉक्स सेलेक्ट किए जाते हैं। मिड कैप की बात करें तो अगले 150 स्टॉक्स जो हैं, यानी कि टॉप 100 जो है वो लार्ज कैप हो गए, उसके बाद के जो 150 हैं 101 से लेकर 250 तक, तो 150 स्टॉक जो है वो मिड कैप में आते हैं। तो जब आप दो मिड कैप फंड्स के पोर्टफोलियो देखेंगे या दो लार्ज कैप फंड्स के पोर्टफोलियो देखेंगे तो आपको काफ़ी स्टॉक्स वहाँ पर सिमिलर दिखाई देंगे। तो ये तो तय है कि पोर्टफोलियो में स्टॉक्स जो हैं काफ़ी एक जैसे हो सकते हैं, लेकिन उनका वेटेज कितना है पोर्टफोलियो में उस पर काफ़ी हद तक निर्भर करता है कि परफॉर्मेंस कैसी रहेगी। और साथ ही जो दूसरे स्टॉक्स हैं जो नहीं लिए गए एक पोर्टफोलियो में या बाकी लिए गए हैं, उनके आधार पर भी ये काफ़ी हद तक तय होगा कि आपका फंड कैसा परफॉर्म करेगा। आ, लेकिन यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपके पोर्टफोलियो में मिड कैप फंड मिसिंग है। आपने एक large and mid cap fund लिया हुआ है, Mirae asset large and mid cap fund, वहाँ पर सिर्फ फिफ्टीन थाउजेंड की एसआईपी हो रही है और उसके जरिए आपको मिड कैप का एक्सपोजर मिल रहा है और साथ ही क्वांट एक्टिव फंड जो है उसके जरिए थोड़ा आपको एक्सपोजर मिल रहा है। लेकिन इन दोनों फंड्स में आपका investment काफ़ी कम है। तो मेरी राय यह है कि आपको एक मिड कैप फंड अपने पोर्टफोलियो में शामिल करना चाहिए। मिड कैप में आप Motilal Oswal mid cap fund को कंसिडर कर सकते हैं, ये एक अच्छा फंड है, और या फिर निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड भी कंसिडर किया जा सकता है। तो एक मिड कैप फंड को आप अपने पोर्टफोलियो में शामिल करें और आप पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड से एक्सपोजर थोड़ा कम कर सकते हैं, या फिर स्मॉल कैप फंड दो हैं, वहाँ पर एक फंड में एसआईपी रोक कर आप एक मिड कैप फंड को ऐड कर सकते हैं, लेकिन मिड कैप फंड आपको ऐड करना चाहिए, ये मेरी राय है। पोर्टफोलियो में जो भी फंड्स हैं आपके पास वो सभी अच्छे हैं और बस थोड़ा सा बदलाव मैंने आपको सजेस्ट किया है, बाकी आप इन फंड्स में बने रह सकते हैं। लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है राकेश जी ने। राकेश जी, आपने बताया कि आपके पास है S B I contra fund, again ये एक वैल्यू ओरिएंटेड फंड है, थाउजेंड रुपीज़ की एस I P चल रही है। Motilal Oswal mid cap fund में thousand, H D F C Sensex index fund में thousand, Nippon India small cap fund में थाउजेंड और Nippon India one fifty mid cap index fund में भी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ की एस I P चल रही है। और आप जानना चाहते हैं कि पंद्रह साल के हिसाब से फंड्स कैसे हैं, तो अच्छे फंड्स हैं आपके पास, large cap, mid cap, small cap, सभी तरह के फंड्स हैं। तो मेरे हिसाब से आप इन फंड्स के साथ आगे बढ़ सकते हैं। एक ही आपको मेरी सलाह होगी कि आपको स्टेप अप करना चाहिए। आपने अभी जिस अमाउंट के साथ स्टार्ट किया है, आपको साल दर साल इस अमाउंट को बढ़ाना चाहिए। आप आ, हो सके तो टेन परसेंट से कम से कम स्टेप अप करें, ताकि पंद्रह साल में आपके पास एक बड़ी पूंजी इकट्ठा हो सके। बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है सतीश चौहान ने। सतीश जी, आपने बताया कि आप कुछ फंड्स में एसआईपी कर रहे हैं। S B I blue chip fund में three thousand five hundred, Canara Robeco small cap fund में three thousand, Quant dynamic asset allocation fund में four thousand five hundred, Quant mid cap fund में three thousand, Parag Parikh flexi cap fund में five thousand, Axis growth opportunities में थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड, जो कि एक large and mid cap fund है। तो large and mid cap fund है, फ्लेक्सी कैप है, मिड कैप है, स्मॉल कैप है और साथ में आपके पास डायनेमिक असेट एलोकेशन फंड भी है, यानी कि ये बैलेंस एडवांटेज फंड की कैटेगरी कह लीजिए। तो फंड्स तो सभी अच्छे हैं और आपने ये ज़रूर है कि फंड्स थोड़े से ज़्यादा हैं आपके पास में, लेकिन फिर भी आप इनमें बने रह सकते हैं। और टारगेट है आपका 75 लाख बाय 2030। तो यदि हम बात करें, आप 2024 की शुरुआत से लेके मैं काउंट करूँ या अभी से लेके भी बात करें, तो आपके पास बाय एंड ऑफ 2030 यानी कि सेवन ईयर्स होते हैं। तो सेवन ईयर्स के हिसाब से ठीक है, स्मॉल कैप में एक्सपोजर है बट थोड़ा है, कोई बात नहीं। ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड की एस I P है और यदि मैं ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर कैलकुलेट करूं तो लगभग forty six lakh forty seven thousand rupees इकट्ठा हो पाएंगे। ये कैलकुलेशन निकल कर आती है और आपका टारगेट है सेवेंटी फाइव लाख का, तो आपको एस I P amount को तो काफ़ी बढ़ाना होगा। और ये मैंने आपको बताया जो आपने मेंशन किया है कि चार लाख रुपए इन्वेस्टेड हैं। अब इसकी वैल्यू कितनी है वो आपने नहीं बताया, तो मैं मान के चल रहा हूँ कि चार लाख रुपए अभी इन्वेस्ट किए हैं आपने, चार लाख की ही वैल्यू है और प्लस बाईस हज़ार पाँच सौ के S I P, ten percent का स्टेप अप, ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर करीब forty six point four seven lakh rupees इकट्ठा हो पा रहे हैं। तो आपको अपने investment को बढ़ाना होगा, तभी ये मुमकिन हो पाएगा। All the best to you. और अब लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है विनय शुक्ला जी ने। शुक्ला जी, आपने बताया कि आप सुल्तानपुर के रहने वाले हैं और सितंबर 15 2022 से आपने एसआईपी या एसआईपी नहीं, आपने लमसम investment किया हुआ है। एसबीआई कॉन्ट्रा फंड में तीन lakh, SBI blue chip fund में दो lakh, SBI small cap fund में दो लाख। तो आपने सात लाख रुपए इन्वेस्ट किए और सभी फंड्स आपके एसबीआई के हैं। मेरे हिसाब से ये सही नहीं है। आ, किसी भी इन्वेस्टर को अलग-अलग फंड हाउसेस में इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि आपको अलग-अलग फंड मैनेजर्स के जो एक्सपर्टीज है, investment स्टाइल है, उसका फ़ायदा मिल सके। बट एनीवे फंड्स आपके सभी अच्छे हैं। और आपने कहा है कि आ, आगे का मार्गदर्शन दीजिए। एक बात तो है कि आपके पोर्टफोलियो में मिड कैप मिसिंग है, आपके पास एक लार्ज कैप है, एक स्मॉल कैप है और एक वैल्यू ओरिएंटेड फंड है। मिड कैप मिसिंग है तो आपको एक मिड कैप फंड ऐड करना चाहिए। और मिड कैप में Motilal Oswal mid cap fund या निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड, ये फंड्स कंसिडर किए जा सकते हैं। तो बस बाकी तो ठीक है, एक मिड कैप फंड ऐड कर लें और आप लमसम ना करें बल्कि आप एसआईपी करें इस फंड में। और यदि लमसम अमाउंट आपके पास अवेलेबल है तो भी आप एसटीपी के जरिए यानी कि सिस्टमेटिक ट्रांसफर प्लान के जरिए मिड कैप फंड में इन्वेस्ट करें। और अब लेते हैं आज का आखिरी सवाल जो पूछा है सचिन जड़े जी ने। और सचिन जी हमारे बहुत ही रेगुलर व्यूअर हैं और अक्सर वीडियोस देखते हैं और कमेंट भी करते हैं, सवाल पूछते हैं। तो सचिन जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपने कहा है कि आप फैब 2024 में अपने काम से रिटायर हो जाएंगे और उसके बाद में शायद एसआईपी रोक दें या फिर आप अमाउंट कम कर दें क्योंकि पेंशन आपकी होगी जो कि डेफिनेटली सैलरी से थोड़ी कम होगी। और थर्टी लाख रुपीज़ आप ऑलरेडी एक्यूमुलेट कर चुके हैं, सेवनटीन परसेंट का आपको सी ए जी आर मिला है यहाँ पर, तो अच्छी ग्रोथ है। और कुछ रेगुलर प्लान है, कुछ डायरेक्ट प्लान है, कोई बात नहीं, यदि आपको आपके डिस्ट्रीब्यूटर की मदद मिल रही है तो रेगुलर प्लान में इन्वेस्ट करना भी ठीक है, और यदि आपको ज़रूरत नहीं है तो आप डायरेक्ट प्लान में जा सकते हैं। लेकिन आपको पता है कि अगर आप रेगुलर से डायरेक्ट में जाएंगे तो फिर वहाँ पर कैपिटल गेन टैक्स भी एप्लीकेबल हो सकता है। तो जिस वक्त पर आप स्विच करने के बारे में सोच रहे हो तभी आप करें, अदरवाइज़ ऐसे यदि आपको सेम स्कीम में रहना है तो रेगुलर से डायरेक्ट में जाने पर हो सकता है कि आपको फ़ायदा ज़्यादा ना हो टैक्स पे करने के बाद, तो ये आपको देखना होगा।
दूसरी बात यह है कि रिटायरमेंट नज़दीक आ रहा है तो आपको अपने पोर्टफोलियो में थोड़े बदलाव करने चाहिए। इक्विटी एक्सपोजर कम करके डेट में investment बढ़ाना चाहिए। कुछ कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड्स या दूसरे हाइब्रिड फंड्स को पोर्टफोलियो में शामिल करना चाहिए, तो ये बेहतर होगा। आपने कहा है रिटायरमेंट बेनिफिट के रूप में आपको कुछ राशि मिलेगी और साथ ही आपको पेंशन भी मिलेगी, तो आपको मंथली खर्च के लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो भी क्योंकि रिटायरमेंट के बाद फिर भी आपको ज़रूरत है लिक्विडिटी की, या ये बात मालूम है कि अब ज़्यादा पैसे यहाँ इन्वेस्ट नहीं होने वाले हैं, तो मेरे हिसाब से आपको पोर्टफोलियो में रिस्क तो कम करना चाहिए। और साथ ही जैसा आपने कहा है कि 15 से 20 लाख रुपए आप सीनियर सिटीजन saving स्कीम में इन्वेस्ट कर दें और उसका जो इंटरेस्ट आएगा उसे आप किसी हाइब्रिड फंड में इन्वेस्ट करें तो ये अच्छा रहेगा। डेफिनेटली वहाँ पर क्वार्टरली आपको रिटर्न आएगा, लेकिन कोई बात नहीं, आप क्वार्टरली एसआईपी भी कर सकते हैं, अदरवाइज अकाउंट में आएगा आप मंथली एसआईपी सेट कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप बिल्कुल एसआईपी कर सकते हैं उस पैसे की हाइब्रिड फंड में, और बाकी जो पोर्टफोलियो है उसे भी आप थोड़ा सा रीबैलेंस करने की कोशिश करें। और बेहतर होगा कि आप एक बार फिर से, वैसे तो आपने कई बार मुझसे सवाल पूछे हैं और पोर्टफोलियो शेयर किया है, आप फिर भी अपना पूरा पोर्टफोलियो एक बार मेरे साथ शेयर कर दें तो मैं आपको उस पर एकदम से सटीक राय देने की कोशिश करूंगा। मैं आपको मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी दूंगा, तो आप मुझसे डायरेक्टली बात भी कर सकते हैं। All the best to you. तो आज इस video में मैंने कुछ प्रश्नों के उत्तर दिए और मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और ठीक से समझ में भी आई होगी। इसी तरह से आपके सवाल और सुझाव आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट करते रहें और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अगले video में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you. जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।